दोस्तों आप सभी को तो पता ही है ना कि देश के कॉलकता में क्या हो रहा है कॉलकता में जो रेप केस हुआ है ना उसके बाहद वहां की जो CM है ना ममता बैनरजी अब वो खुदी प्रोटेस्ट करने के लिए ना वो उतर गई है सडकों पर और यही एक जो सवाल है ना वो समझ नहीं आ रहा है कि आकर ममता बैनरजी जो वहां की CM है और सिब CM नहीं है वहां की Home Ministry, Health Ministry सब उन्हीं के पास है वो आकर क्यों रोड पे किसके खिलाब उतरी है यह तब क्यों नहीं उतरी जब एक दो केस हो गया था एक दो दिन जब High Court ने यह केस CBI को सौप दिया उसके बाद ममता बैनरजी का यह रोडों पे उतरने का फैसला क्यों लिया गया क्या यह ममता बैनरजी का यह फैलियर है उन की सिस्टम का फैलियर था जो वो चुपाना चाह रही थी जो वो चुप नहीं पाया था तूब यह प्रानी बात नहीं बात नहीं है बहुत टाइम variation होता ही रहता है पता चला कि उसके मतलब क्या क्या चोटे लगी हुए यह साप दिखाई दे रहा था आखो पे यह वो जब उसके घरवाले गए तो उन्होंने एक ही बार देखते यह बता दिया कि उनको चोट लगी है बहुत सारी तो पुलिस वालों को ये दिखाई नहीं दिया था जो पुलिस वालों ने इस केस को सुसाइड बना दिया था तब कहां गए थे तो वही चीज़ है ना बहुत सवाल खड़े हो गए थे स्टार्टिंग में ही तभी ऐसी हाई कोट को घुछना पड़ा बीच में CBI को लाना पड़ा अब पुलिस कह रही है कि 90% हमने यह सौल्फ कर दिया था 90% CBI के आने से पहले अब CBI जब आती है तो पुलिस वाले तब वही चीज है ना जब ममता बेनर जी के हातों में ही है वो चीज़े समझ नहीं आ रही है यार आप देखो ना जो संजय रॉय जो आया है एक जिस एक बंदे को पकड़ा गया हिरासत में लिया गया है अभी तक तो यह भी नहीं पता है कि एक या उससे जादा कितने लोग इस पूरी घटना करम में इन्वाल्व थे क्योंकि यार देखो ना बहुत चीज़े हुई है आप देखे ना कि इस घटना करम को पूरा सुसाइट का मोर देना की सारे सबूत मिटाना कुछ भी एविडेंस नहीं रखना उसके एक अकेले सिंगल बंदे का काम हो सकता है यह तो बिलकुल ही इंपॉसिबल है इसके मसात स् वह बहुत सारे बंदे होंगे बहुत सारी किते होति उलुक्त के तो आगे चल के ही पता चलेगा ना फुर पुलिस के साथ ही रहता था पुलीस के सब कुछ काम करता था चौकी पे था जहां पर होस्पिटल है तब भी यह चीजे अपने खास साथ में रहने वाले बंदों को नहीं रोक पाए तो फिर आगे चलके बहुत ना यह चीजे आगे बढ़ेगी तो यह चीज गलत हुई है तो वही चीजे अब ना और भी जादा यह जो जन्ता है जो उनको समझ नहीं आ रही होगी कि यार यह क्या हो राएक यह से वेस्ट बंगाल में सारी पावर जब ममता बेनर जी के हाथों में है तो ममता बेनर जी किसके खिलाब उतर गई है सड़कों पर क्या पुलिस से एतनी बड़ी लापरवाही हुई है कि स्टार् हो सकता है जो CBI सब कुछ अब पूस्ताज करेगी और भी बंदे आएंगे गार्ड, पुलिस ओफिसर, बड़े-बड़े नामी तब उससे आगे धीरे-धीरे निकल के आएगा इस केस के पीछे कौन था और भी कितने लोग शामिल थे क्योंकि अकेले एक बंदे के बस की इतनी बात नहीं हो सकती कि वो सब कुछ एविडेंस को ऐसे कर पाएगा किसी को कानो कान खबर नहीं हो पाएगी और वो बच जाएगा उसका नाम ऐसे नहीं आएगा तो फिर वो चीज़े अब धीरे-धीरे निकल के सामने आएगे इसके पीछे हो क्या रहा है क्योंकि यार आपक को पर उतर के प्रोटेस्ट कर रहे हो और किसके खिलाफ कर रहे हो यह भी नहीं बता रहे है वो चीज़े ना जनता तो सब समझती है जनता को सब पता है कि क्या हो रहा है वेस्ट पंगाल में क्या नहीं हो रहा है यह बहुत पुरानी बाते जो चल रही है ना नहीं बात नह नहीं है कुछ वो जो उजागर हुई है तो अलग बात है लेकिन यह जवाब देना पड़ेगा यह बहुत बड़ा फेलियर है सिस्टम का वेस्ट बंगाल के सीम का तो उनको तो जवाब देना ही पड़ेगा दोस्तों आपको क्या लगता है कि यह सारी घटना जो भी हुई है उसके पीछे मतलब क्या है आखिर पुलिस ने आके बहुत सारे सवाल है यार उन सवालों का जवाब देरे-देरे सीबी आई के थुरूही सभी को मिलेगा आपके मन में भी कोई सवाल हो तो कॉमेंट करके जरूर पूछे वीडियो चल लगी वीडियो को लाइक चैनल को सब सब्सक्राइब करे उल खो झाया आब।